इशानगर के हड़सिधी माता के मंदिर में ब्रंदावन से पधारी देवी सत्यारचा जी के मुखार विंदी से भागवत कथा का आयुजन चल रहा है शीमत भागवत कथा में देवी सत्यारचा जी के द्वारा स्वी किष्ण रुकमणी विवाह के बारे में बताय गया जिसकी जहांकी भी सजाएगी जहांकी देख लोगों की खुसी का ठिकाना नहीं रहा और महलाओं समेथ पुर्सों और बच्चों ने विवाह में खुब ठुमके लगाए विवाह के बाद सभी ने श्रीकिष्ण और रुक्मनी के पैर पकारे और आशिवाद लिया जिसके बाद बर्साने की तर्श पर फूलों से होली की गई पूरा बाता वरंड ब्रंदावन के जैसे हो गया सभी जूमते रहे और नासते रहे आपको बता दे कथा में संकर जी की जहांकी भी लगाई गई जिसमें संकर जी आगे से खेलते हुए नजर आए यह नजारा लोगों ने अपने कैमरे में कैद कर लिया कथा में स्रीकिष्णी की भूमिका में मिली मिश्रा राधा जी की भूमिका इतिका पटेरिया और रुकमणी का किर्दार शान्या मिस्टा के द्वारा निभाया गया है साथ में उनकी अनिय सक्या मौजूद रहें जिनोंने अपने डांडिया के प्रदशन से सभी का दिल जीत लिया आपको बता दे इशा नगर में मिस्टा परिवार की द्वारा हर वर्स चैत्र नवरात्री पर धार्मिक आयुजिन किया जाता है और इस वर्स भी सत्चंडी महायगी के साथ शिमत भागवत कथा का आयुजिन किया गया है मही कथा के बाद महा आर्ती की गई महा आर्ती में सैक्रो की संख्या में कई लोग मौजूद थे मुख्य रूप से पंडित हरीस मिस्टा, बौवी मिस्टा, उम्प्रकाश मिस्टा, जलज मिस्टा, सूनु अकरवाल, स्री लक्ष्मी प्रसाद गुपते, भरत गुपता, मोनु अकरवाल आदी लोग मुख्य रूप से मौजूद रहे